हाय फ्रेंड्स, आप लोगों को स्वागत है आपके यूट्यूब चैनल Edu Humsafar, सफ़र सफलता की ओर। आज हम आप लोग के लिए बिहार दारोगा प्री के लिए जो gyan bindu GS academy द्वारा जो पेड कोर्स में टेस्ट कराया जाता है उसका टेस्ट नंबर बत्तीस का Discussion लाए हैं। अगर अभी तक आप एक से इकतीस तक नहीं देखे हैं तो उसके लिए अलग से प्लेलिस्ट बना दें, आप वहां से देख सकते हैं। एक बिहार दारोगा का स्पेशल बैच चलता है जिसमें हर शनिवार को टेस्ट कराया जाता है, उसमें कुल तेईस टेस्ट हो गया है। तेईसों टेस्ट का हम Discussion कराए हैं, उसके लिए अलग से प्लेलिस्ट बना दें, आप वहां से देख सकते हैं। ये जो दोनों टेस्ट है, ये दोनों टेस्ट से बिहार दारोगा हो या बीपीएससी हो या कोई भी एग्जाम जहां जीके जीएस पूछा जाता है उसमें क्वेश्चन आने की बहुत संभावना होता है, क्योंकि ये टेस्ट जो है ये टेस्ट पूर्णतः फुल सिलेबस को कवर करके बनाया गया है। आइए देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, मुगल दरबार में सक्रिय विभिन्न दलों एवं उनके नेताओं को सुमिलित कीजिए। इसमें सुमिलित करना है तो देख लेते हैं इसका कौन सा मिलान सही है। तो पहला दिया गया है हिंदुस्तान दल। हिंदुस्तान दल जो था ये हुसैन अली या अब्दुल खां थे, तो ये इसका दो हो जाएगा। अगला है तुरानी दल। तुरानी दल जो था ये निजामुद्दीन मुल्क, चिनकिलीज खां जो थे और जकारीज खां इनका था, तो ये इसका तीन हो जाएगा। अगला है अफगानी दल। अफगानी दल जो थे मोहम्मद खां बांगस और अली मोहम्मद खां थे, तो ये चार हो जाएगा। अगला है ईरानी दल। ईरानी दल जो है इसका अमीर खां और जुफ्ली खां थे, तो ये इसका आंसर जो हो जाएगा एक हो जाएगा। तो इसका आंसर हो जाएगा दो तीन चार एक जो दिया गया है सी में, तो इसका आंसर सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन एक भू आवेशिष्ट देश है? ये हो जाएगा बोलीविया। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में निम्नलिखित पदों पर कौन सा अनुक्रम सही है? इसमें क्रम देख बताना है कि कौन सा सही दिया गया है, तो देख लेते हैं इसमें क्रम क्या होगा। तो इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। राज्यों के राज्यपाल, तब भारत के मुख्य न्यायाधीश होते हैं, तब राज्य के मुख्यमंत्री, तब चुनाव आयुक्त होते हैं। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि इसके अनुसार अशोक ने अपने निन्यानवे भाइयों की हत्या कर सिंहासन प्राप्त किए थे। तो ये किए थे महाबोधि वंश के अनुसार। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। इतिहासकार जो महाबोधि वंश है इनके अनुसार अशोक ने अपने निन्यानवे भाइयों की हत्या कर कर सिंहासन प्राप्त किए थे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित का मिलान कीजिए। यहाँ सूची वन में दिया गया कंपनी है, सूची दो में दिया गया उत्पाद। बताना है कि कौन सी कंपनी क्या उत्पाद करती थी, ये इसका मिलान करना है। तो देख लेते हैं इसमें कौन सी कंपनी क्या उत्पाद करती है। तो पहला दिया गया है भेल। भेल जो है ये उत्पाद करती है वैद्युत को, इसका जो आंसर हो जाएगा तीन हो जाएगा। अगला है H A L. H A L जो है ये उत्पाद करती है वैमानिकी, तो इसका चार हो जाएगा। अगला है सेल। सेल जो है ये उत्पाद करती है लौह इस्पात की, तो इसका एक हो जाएगा। अगला है एच ओ सी एल, ये जो करती है रसायन की करती है, तो इसका दो हो जाएगा। इसका जो क्रम हो जाएगा तीन चार एक दो, जो किस में दिया गया तो सी में दिया गया। इसका आंसर जो हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, विशुद्ध इस्लामिक शैली में निर्मित भारत का प्रथम मकबरा किसका था? तो भारत का मकबरा जो था बलबन का था। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। बलबन का जो मकबरा था प्रथम भारत का जो था जो इस विशुद्ध इस्लामिक शैली में निर्मित हुआ था। इसका आंसर ए नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित का मिलान कीजिए। इसका मिलान करना है, सूची वन में दिया गया है खनिज, सूची दो में दिया गया है बृहत्तम उत्पादक, माने बताना है कि किस खनिज का बृहत्तम उत्पादक कौन सा देश है। तो देख लेते हैं इसमें कौन से उत्पादक खनिज जो है उसका उत्पादक देश है। पहला दिया गया टीन, टीन का जो सबसे ज़्यादा उत्पादक है वो चीन है, तो इसका तीन हो जाएगा। अगला है चांदी, चांदी का सबसे बड़ा उत्पादक जो है ये मेक्सिको है, तो इसका एक हो जाएगा। अगला है बॉक्साइट, बॉक्साइट का सबसे ज़्यादा उत्पादक जो है ऑस्ट्रेलिया है, तो ये चार हो जाएगा। अगला है तांबा, तांबा का सबसे ज़्यादा उत्पादक चिली है, तो ये दो हो जाएगा। इसका जो क्रम हो जाएगा तीन एक चार दो, जो किसमें दिया गया तो बी में दिया गया है। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, तराइन का तृतीय युद्ध किसके किसके बीच हुआ था? बताना है कि तराइन का तीसरा युद्ध जो हुआ था वो किनके किनके बीच हुआ था। ये जो युद्ध हुआ था इल्तुतमिश और युद्ध के बीच में हुआ था। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, संघ सरकार द्वारा अर्जित कौन से राजस्व को राज्य सरकारों में वितरित नहीं किया जाता? बताना है कि संघ सरकार द्वारा कौन सा कर है जो अर्जित किया जाता है जो राज्यों सरकार को वितरित नहीं किया जाता है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा सीमा शुल्क, इस इसका आंसर सी नंबर हो जाएगा। सीमा शुल्क जो है ये संघ सरकार की अर्जित कर है, लेकिन इसको राज्य सरकार को नहीं दिया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, इनमें से कौन से भारतीय संघ व्यवस्था में एकात्मक तत्व है? तो देख लेते हैं इसमें कौन सी व्यवस्था जो है एकात्मक तत्व दिया गया है। तो पहला दिया गया है शक्तियों का विकेंद्रीकरण, जो कि एकात्मक ही नहीं है, तो ये नहीं होगा। अगला है राज्यपालों की नियुक्ति, ये एकात्मक दिखलाता है, तो ये दो हो जाएगा। और उसके बाद राज्यसभा में असमान प्रतिनिधित्व, तो ये भी इसका जो है सही है, ये दिखाता है एकात्मक की ओर। अगला है न्यायिक पुनर्वलोकन, जो कि ये नहीं दिखाता है, इसका नहीं होगा। अगला है अखिल भारतीय सेवा, ये भी दिखाता है, तो पाँच हो जाएगा। उसके बाद अगला है द्विसदनात्मक व्यवस्थापिका, जो कि ये भी नहीं दिखाता है, तो इसमें बताना है कि एकात्मक तत्व इसमें से कौन सा है, तो इसका हो जाएगा दो तीन पाँच, जो किसमें दिया गया बी में, इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित का मिलान कीजिए। इसमें मिलान करना है, देखना है सूची वन में दिया गया क्रांति दिया गया है, सूची दो में संबंधित दिया गया है, बताना है कि कौन सी क्रांति किस चीज़ से संबंधित रखता है, तो ये मिलान करना है। तो इसका मिलान देखते हैं, पहला दिया गया गोल्डन क्रांति, गोल्डन क्रांति जो है बागवानी और शहद से संबंधित है, तो ये दो हो जाएगा। अगला है ग्रे क्रांति, ग्रे का क्रांति का संबंध जो था ये उर्वरक से था, तो ये चार हो जाएगा। अगला है पीली क्रांति, पीली क्रांति का संबंध तिलहन उत्पादन से था, तो ये एक हो जाएगा। अगला है काली क्रांति, काली क्रांति का संबंध जो था ये पेट्रोलियम उत्पादन से था, तो ये तीन हो जाएगा। तो इसका क्रम जो हो जाएगा दो चार एक तीन, जो किसमें दिया गया है तो ए में दिया गया, इसका आंसर जो हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किस वेद में राजा को गोप्ता जनस्य अर्थात काबिले का संरक्षण कहा गया है? तो ये कहा गया है ऋग्वेद में, इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, द्रविड़ मुन्नेत्र कड़गम डीएमके की स्थापना किसने किए थे? तो इस ये जो राजनीतिक दल है डीएमके, वो बताना है कि उसकी स्थापना किसने किया था। तो उसके स्थापना जो किए थे सी एन अन्ना दुलाई दुराई, इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, काली मुद्रा की सबसे मान्य परिभाषा है। बताना है कि काली मुद्रा जो है उसकी सबसे मान्य परिभाषा क्या होगी। तो इसका मान्य परिभाषा हो जाएगा डी नंबर होगा, यह वह आय है जिस पर कर अपवंचन नहीं हुआ है। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, बौद्ध की जीवनी की रचना बौद्ध साहित्य में विशेष स्थान रखती है। निम्नलिखित में से कौन सी एक बौद्ध की पूर्ण जीवनी है? तो बताना है इसमें कि बौद्ध की पूर्ण जीवनी कौन सी है। पहला देख लेते हैं कौन सा है, ललित विस्तार, जो कि पहला ही इनकी पूर्ण जीवनी है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है सोलह नंबर, निम्नलिखित में से मिलान करिए। आपको यहाँ मिलान करना है तो ये सूची वन में दिया गया, संवैधानिक दिया गया, सूची दो में दिया गया, राज्य का दर्जा दिया गया। इसमें संवैधानिक दिया गया और किस राज्य की चर्चा किसमें है, इसमें मिलान करना है। तो देख लेते हैं इसमें कौन सा मिलान सही दिया गया है। तो इसका पहला दिया गया है अठारहवां संवैधानिक संशोधन, जो कि इसका जो है संबंध हरियाणा से है, तो एक हो जाएगा। अगला है बाईसवां संवैधानिक संशोधन, ये मेघालय से संबंधित है, ये दो हो जाएगा। अगला है पचपनवा संवैधानिक संशोधन, जो कि अरुणाचल प्रदेश से संबंधित है, ये तीन हो जाएगा। अगला है छप्पनवा संवैधानिक संशोधन अधिनियम, जो गोवा से संबंधित है, तो ये चार हो जाएगा। तो इसका जो क्रम हो जाएगा एक दो तीन चार, जो किसमें दिया गया तो ए में दिया गया। इसका आंसर जो हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। अगर चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। आइए देखते हैं अगला क्वेश्चन। वीडियो को लाइक कीजिएगा। सत्रह नंबर क्वेश्चन देखते हैं, क्लेविनस निम्नलिखित में से क्या है? बताना है आपको कि क्लेनिवस जो है निम्नलिखित में से क्या है। तो ये इसका जो हो जाएगा चंद्रमा पर स्थित सबसे बड़ा क्रेटर है। इसका आंसर बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सिंधु सभ्यता के पतन से संबंधित गलत मिलान का चयन करें। यहाँ विद्वान दिया गया है और यहाँ पतन का कारण दिया गया है। इसमें गलत जो है मिलान उसका गलत का चूज करना है। तो देख लेते हैं इसमें कौन सा गलत दिया गया है। पहला दिया गया गार्डन चाइल्ड्स एवं व्हीलर, बाह्य एवं आर्यों का आक्रमण, जो कि सही दिया गया है। अगला दिया गया है ऑरेल स्टाइल अहमनंद घोष जलवायु परिवर्तन से संबंधित है, ये भी सही है। अगला ये जॉन मार्शल अर्नेस्ट मैके, जो कि बाढ़ से संबंधित, ये भी सही है। अगला दिया गया के you are Kennedy, जो कि भूतात्विक परिवर्तन, जो कि गलत दिया गया, ये गलत है, तो इसमें गलत ही चूज करना था। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पंचायती राज के चुनावों में राजनीतिक दलों को खुले तौर पर चुनाव चिन्हों के आधार पर भाग लेने के सुझाव किस समिति ने दिया था? ये दिए थे अशोक मेहता समिति ने। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, तारकुंडे समिति तथा गोस्वामी समिति का संबंध किससे है? बताना है कि तारकुंडे समिति और गोस्वामी समिति जो है इसका संबंध किससे है? तो इसका संबंध जो है चुनाव व्यवस्था में आमूल सुधार से। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा लोक सेवाओं का संरक्षण प्रदान किया जाता है? बताना है कि कौन सा अनुच्छेद है जिसमें लोक सेवाओं को संरक्षण प्रदान किया जाता है। तो ये प्रदान किया जाता है अनुच्छेद 311 के तहत। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, गुलामगिरी के लेखक कौन है? बताना है कि गुलामगिरी जो पुस्तक है उसके लेखक कौन थे? तो इसके लेखक जो है ज्योतिबा फूले थे। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। गुलामगिरी के लेखक कौन थे? तो ज्योतिबा फूले। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित का मिलान कीजिए। यहाँ मिलान करना है। सूची वन दिया गया है जिसमें क्रांतिकारी दिया गया है, सूची दो संबंधित है। बताना है कि कौन से क्रांतिकारी किससे संबंधित हैं, इसका मिलान करना है। तो देख लेते हैं इसमें कौन सा मिलान सही है। तो पहला दिया गया जतीन दास। जतीन दास जो थे इनका संबंध जो था ये भूख हड़ताल से था, तो ये दो हो जाएगा। अगला दिया गया चंद्रशेखर आजाद। चंद्रशेखर आजाद का संबंध मुठभेड़ के दौरान था, तो ये तीन हो जाएगा। अगला है भगत सिंह। भगत सिंह का संबंध जो था फांसी से था, इनको फांसी दिलाया दिया गया है, इसका चार हो जाएगा। कल्पना दत्त, इनका संबंध जो था आजीवन कारावास में बीता है, तो इसका एक हो जाएगा। इसका जो क्रम हो जाएगा दो तीन चार एक, जो किसमें दिया गया तो बी में दिया गया, इसका आंसर जो हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, 1746 से 1761 के बीच हुए तीनों आंग्ल फ्रांसीसी युद्ध के समय फ्रांस का सम्राट कौन था? बताना है कि जो एंग्ल फ्रांसीसी युद्ध जो हुआ था उसमें फ्रांस के सम्राट उस समय कौन से थे? तो उस समय फ्रांस के सम्राट थे लुई पंद्रहवा। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित का मिलान कीजिए। सूची वन में दिया गया संसदीय समिति दिया गया, सूची दो में दिया गया कार्य दिया गया। यह बताना है कि संसदीय समिति का कार्य का मिलान करना है। तो देख लेते हैं इसमें कौन सा मिलान सही होगा। तो पहला दिया गया प्रवर समिति। प्रवर समिति जो था ये वित्त की समीक्षा करना तथा परिवर्तन का सुझाव देना था, तो ये दो हो जाएगा। अगला दिया गया लोक लेखा समिति। लोक लेखा समिति का जो संबंध था ये संबंध था सरकारी पैसा सही ढंग से खर्च हुआ है या नहीं इसकी परीक्षा करना, तो ये इसका तीन हो जाएगा। अगला दिया गया प्राकलन समिति। प्राकलन समिति का संबंध है बजट में विभागीय व्यय की जांच करना, तो ये इसका एक हो जाएगा। तो इसका जो क्रम हो जाएगा दो तीन एक, जो किसमें दिया गया है तो डी में दिया गया, इसका आंसर डी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हार्मुज जल संधि निम्नलिखित में से किस दो खाड़ियों के आपस में जोड़ती है? बताना है कि हार्मुज जल संधि जो है वो किन दो खाड़ियों को जोड़ती है। तो इसमें देख लेते हैं कौन सी जोड़ती है। तो पहला दिया गया फारस की खाड़ी और ओमान की खाड़ी, यही सही है। जो हार्मुज जल संधि हो फारस की खाड़ी और ओमान की खाड़ी को जोड़ती है, तो इसका आंसर जो हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, पीट्रा ड्यूरा का आरंभ किसने किया था? बताना है आपको कि पीट्रा ड्यूरा जो है इसका आरंभ किसने किया था? तो इसका आरंभ किए थे जहांगीर ने। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, ऐसे प्रथम प्रधानमंत्री जिनके विरुद्ध लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव लाया गया, तो ये प्रधानमंत्री थे पहले जवाहरलाल नेहरू। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित पर विचार करें, सही कलानुक्रम रूप से इनका सही निर्माण हुआ है। अब निर्माण का क्रम बताना है, तो देख लेते हैं। सबसे पहले निर्माण हुआ था कुतुब मीनार का, उसके बाद निर्माण हुआ था तुगलकाबाद किला का, उसके बाद हुआ था लोधी गार्डन का, उसके बाद हुआ था फतेहपुर सीकरी का। तो ये इसका जो क्रम हो जाएगा तीन एक दो चार, जो बी में हो, इसका आंसर बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किस पेशवा ने आत्महत्या कर ली थी? बताना है कि कौन से पेशवा जो थे जो आत्महत्या किए थे। तो ये पेशवा थे माधव नारायण राव। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, poverty and un British rule in India नामक पुस्तक किस वर्ष प्रकाशित हुई थी? तो ये प्रकाशित हुई थी उन्नीस सौ एक ईस्वी में। तो इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से किस लौह अयस्क का उपयोग विद्युत उद्योग में विशेष रूप से किया जाता है? तो ये किया जाता है मैग्नेटाइट का। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। मैग्नेटाइट जो है ये विद्युत उद्योग में ये उपयोग इसका किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित का मिलान करें। यहाँ सूची वन दिया गया है, यहाँ सूची दो दिया गया है, इसका मिलान करना है तो देख लेते हैं इसका मिलान कौन सा सही दिया गया है। तो पहला दिया गया भारतीय शस्त्र अधिनियम, ये इसका जो आंसर हो जाएगा अठारह सौ अठहत्तर होगा, दो नंबर हो जाएगा। अगला दिया गया शाही पद अधिनियम, शाही पद अधिनियम जो था ये अठारह सौ छिहत्तर में लाया गया था, तो इसका एक हो जाएगा। अगला दिया गया भारतीय उच्च न्यायालय अधिनियम, इसका जो हो जाएगा अठारह सौ इकसठ में हो जाएगा, तो ये चार में दिया गया है। अगला दिया गया भारतीय विवाह विच्छेद अधिनियम, जो कि ये आया था अठारह सौ उनहत्तर में, तो इसे तीन हो जाएगा। तो इसका जो क्रम हो जाएगा दो एक चार तीन, जो किसमें दिया गया है तो ये दिया गया है डी में, इसका आंसर जो हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किसने कहा कि यदि भगवान अस्प्रियता को सहन करते हैं तो उन्हें कभी भगवान नहीं मानूंगा? ये कहे थे बाल गंगाधर तिलक ने। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित का मिलान कीजिए। यहाँ सूची वन दिया गया है, यहाँ सूची दो दिया गया है, दोनों को मिलान करना है तो देख लेते हैं इसमें कौन सा सही दिया गया। तो पहला दिया गया प्रथम कर्नाटक युद्ध, ये जो हुआ था ये एक ला सापल की संधि से अंत हुआ था, तो ये चार हो जाएगा। अगला दिया गया तृतीय कर्नाटक युद्ध, तृतीय कर्नाटक युद्ध जो हुआ था ये पेरिस की संधि से अंत हुआ था, तो ये एक हो जाएगा इसका। अगला दिया गया द्वितीय कर्नाटक युद्ध, तो दूसरा जो कर्नाटक युद्ध हुआ था ये समाप्त हुआ था अनिर्माण युद्ध हुआ था, तो ये तीन हो जाएगा। अगला दिया गया प्रथम मैसूर युद्ध, प्रथम मैसूर युद्ध जो हुआ था इसका अंत जो हुआ था ब्रिटिश की हार से हुआ था, तो ये दो हो जाएगा। तो इसका जो क्रम हो जाएगा चार एक तीन दो, जो किसमें दिया गया तो ये दिया गया बी में, इसका आंसर बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, बीच बचाओ आंदोलन का संबंध किस राज्य से? बताना है कि बीच बचाओ आंदोलन जो है वो किस राज्य से संबंधित रखता है? ये रखता है उत्तराखंड से। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित का मिलान कीजिए। यहाँ सूची वन दिया गया है, यहाँ सूची दो दिया गया है। यहाँ सूची वन सूची दो को मिलान करना है तो सूची वन में देख लेते हैं क्या दिया गया। तो पहला दिया गया अगस्त घोषणा, ये हुआ था मंटेग्यू के काल में, तो ये दो हो जाएगा। अगला है अगस्त प्रस्ताव, अगस्त प्रस्ताव जो था लिनलिथिगो के काल में होता, तो ये एक हो जाएगा। अगला है अगस्त संकल्पना, अगस्त संकल्पना जो है ये हुआ था महात्मा गांधी के काल में, तो ये चार हो जाएगा। अगला है प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस, ये मनाया गया था मोहम्मद अली जिन्ना द्वारा, तो ये तीन हो जाएगा। इसका जो क्रम हो जाएगा दो एक चार तीन, जो किसमें दिया गया तो ये दिया गया ए में, इसका आंसर ए नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत के कुछ भागों में अभी भी कर्तन दहन प्राणी कृषि प्रचलित है। कृषि को देश के विभिन्न भिन्न भागों में अलग अलग नामों से जाना जाता है। इस कृषि से संबंधित क्षेत्र एवं उसके प्रचलित नामों के संदर्भ में नीचे दी गई आपस में मिलान कीजिए। तो इसमें मिलान करना है, देख लेते हैं इसमें कौन सा मिलान सही दिया गया है। यहाँ सूची वन दिया गया है, यहाँ सूची दो दिया गया है। यहाँ सूची वन में राज्यों का नाम दिया गया है, सूची दो में फसल का नाम दिया गया है। तो देख लेते हैं इसमें कौन सा मिलान सही दिया गया है। तो पहला दिया गया है अंडमान निकोबार द्वीप, अंडमान निकोबार द्वीप में दीपा कहा जाता है, तो इसका एक हो जाएगा। अगला है मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश में कहा जाता है वेबर, तो इसका दो हो जाएगा। अगला है पश्चिमी घाट, पश्चिमी घाट कुमारी कहा जाता है, तो ये तीन हो जाएगा। अगला है झारखंड, झारखंड में कुरपा कहा जाता है, तो ये चार हो जाएगा। तो इसका जो क्रम हो जाएगा एक दो तीन चार, जो किसमें दिया गया तो ए में दिया गया, इसका आंसर जो हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, तातीपाका तेल शोधशाला कहाँ अवस्थित है? बताना है आपको कि तातीपाका तेल शोधशाला जो है वो कहाँ स्थित है, किस राज्य में स्थित है? ये स्थित है आंध्र प्रदेश में। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से मेडागास्कर की राजधानी कहाँ है? बताना है आपको कि मेडागास्कर की राजधानी कहाँ है। तो इसकी राजधानी जो है एंटानारेरियो है। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत का सबसे बड़ा जहाज तोड़ने का यार्ड गुजरात में किस स्थान पर स्थित है? ये स्थित है अलंग में। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत में बाघ गणना की पांचों चक्र के रिपोर्ट के अनुसार कुल बाघों की संख्या कितनी है? तो बाघों की संख्या अभी है इकतीस सौ सड़सठ को। इसका जो आंसर हो जाएगा सर सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य में बच्चों में लिंगानुपात सबसे कम है? बताना है कि भारत में कौन सा राज्य है जहां बच्चों में लिंगानुपात सबसे कम है। ये राज्य हो जाएगा हरियाणा। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सिस्टोलिक और डायस्टोलिक प्रेशर के अंतर को किस नाम से जाना जाता है? ये जाना जाता है नाड़ी दाब के नाम से। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, history of the freedom movement in Bihar के लेखक कौन है? बताना है कि history of the freedom movement in Bihar जो पुस्तक है उसके लेखक कौन है? तो उसके लेखक हैं के के दत्ता। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, मोडेम एक हार्डवेयर युक्ति है जिसके अंतरा पृष्ठ होते हैं। तो ये इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। टेलीफोन लाइन तथा कंप्यूटर यूनिट हो जाएगा। इसका आंसर डी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित का मिलान कीजिए। इसमें मिलान करना है, सूची वन दिया गया है जलाशय होगा, सूची दो में राज्य दिया गया है। कौन सा जलाशय किस राज्य में स्थित है उसका मिलान करना है। तो देख लेते हैं कौन सा जलाशय किस राज्य में है। तो पहला दिया गया भद्रा, तो भद्रा जलाशय जो है यह अवस्थित है कर्नाटक में, तो इसका एक हो जाएगा। अगला दिया गया भवानी सागर, भवानी सागर जो है ये स्थित है तमिलनाडु में, तो ये चार हो जाएगा। अगला दिया गया गांधी सागर, गांधी सागर जो स्थित है मध्य प्रदेश में है, तो ये दो हो जाएगा। अगला है राणा प्रताप सागर, राणा प्रताप सागर जो है ये राजस्थान में है, तो ये तीन हो जाएगा। तो इसका जो क्रम हो जाएगा एक चार दो तीन, जो किसमें दिया गया है तो ये दिया गया है डी में, इसका आंसर जो हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, वित्तीय वर्ष 2022-23 के विदेशी व्यापार के आंकड़ों के अनुसार भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदारी देश कौन सा है? तो सबसे बड़ा व्यापारी भागीदारी देश है अमेरिका। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, योग्यतम की उत्तरजीविता के विचार को मूल पर, परिवर्तक है। तो मूल परिवर्तक जो इसका आंसर हो जाएगा सी नंबर, स्पेंसर, इसका आंसर सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित का मिलान कीजिए। इसमें मिलान करना है तो सूची वन दिया गया जिसमें जनजातियां दिया गई है, सूची दो दिया गया अवस्थित दी गई है। बताना है कि कौन सी जनजाति किस राज्य में अवस्थित है, मिलान करना है। तो देख लेते हैं इसका कौन सा मिलान सही होगा। तो पहला दिया गया जारवा, जारवा जनजाति जो है ये पाया जाता है अंडमान निकोबार द्वीप में, तो इसका जो हो जाएगा चार नंबर। अगला है कुकी, कुकी जो जनजाति है ये मणिपुर में पाई जाती है, तो ये तीन हो जाएगा। अगला है थारू, थारू जनजाति उत्तर प्रदेश में, तो एक हो जाएगा। अगला है गोंड, गोंड जनजाति जो है मध्य प्रदेश में है, तो ये दो हो जाएगा। इसका जो क्रम हो जाएगा चार तीन एक दो, जो किसमें दिया गया तो बी में दिया गया, इसका आंसर बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, रंध्रों के खुलने में सबसे अधिक प्रभावी प्रकाशीय किरणें हैं, तो सबसे इसका प्रकाशीय किरणें हो जाएगी लाल तरंग दैर्ध्य वाली किरणें, इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, होमोग्लोबिन के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। बताना है होमोग्लोबिन के बारे में जो कथन दिया गया उसमें सही कथन कौन सा है। तो देख लेते हैं इसमें कौन सा सही दिया गया है। तो पहला दिया गया है यह रक्त में ऑक्सीजन को संचार करता है, जो कि सही दिया गया है। अगला दिया है लौह युक्त यौगिक है, ये भी सही है। अगला है यह कुछ रंगों के प्रति प्रतिरक्षा प्रदान करता है, जो कि गलत दिया गया, वो किसी भी रंग के प्रति प्रतिरक्षा प्रदान नहीं करता है। अगला दिया है यह रक्त को लाल रंग प्रदान करता है, ये भी सही है। तो इसका जो सही कथन चूज करना है तो इसमें सही दिया गया एक दो और चार, जो किसमें दिया गया तो बी में, इसका आंसर जो हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रपति मुर्मू ने किसे प्रेसिडेंट्स कलर प्रदान किया? तो ये जो प्रेसिडेंट कलर्स प्रदान किए हैं ये किए हैं आईएनएस द्रोणाचार्य को। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, मिट्टी के घड़े में निम्न में से किस प्रक्रिया के कारण जल ठंडा रहता है? तो जल ठंडा रहने की प्रक्रिया जो है उसे वाष्पीकरण कहते हैं। इसका आंसर बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, टेलीविजन प्रसारणों में श्रवण संकेत को प्रेषित करने के लिए प्रयुक्त तकनीक है। तो प्रयुक्त तकनीक है आवृत्ति आरोपण। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस कब मनाया जाता है? बताना है आपको कि राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस जो है वो कब मनाया जाता है। ये मनाया जाता है 16 मार्च को। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत ने निम्नलिखित में से किस शहर में चाबहार पर भारत मध्य एशिया संयुक्त कार्य समूह की पहली बैठक मेजबानी की है? ये मेजबानी की है मुंबई में। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, लाल मृदा के संबंध में नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। तो इसमें विचार करना, देखते हैं क्या दिया गया। तो पहला दिया गया, लाल मृदा का विकास उन क्षेत्रों में हुआ जहां रेवेदार आग्नेय चट्टान पाई जाती है, जो कि सही है। अगला दिया गया, लाल मृदा जल योजित होने पर पीली दिखाई देने लगती है, ये भी सही है। तो इसमें बताना है उपयुक्त में थे कौन सा कथन सत्य दिया गया है। इसमें बताना है कौन सा सही है। तो इसमें एक और दो दोनों सही है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा, क्योंकि एक और दो दोनों इसमें सही दिया गया है। तो अंठावन का सी आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत के लिए सबसे कम गेंद फेंक कर 50 विकेट लेने वाले गेंदबाज कौन बने? ये गेंदबाज बने हैं अक्षर पटेल। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित का मिलान कीजिए। यहाँ सूची वन दिया गया, सूची दो दिया गया। सूची वन को सूची दो से मिलान करना है। तो देख लेते हैं इसमें कौन सा मिलान सही दिया गया है। तो पहला दिया गया क्यूसेक। क्यूसेक जो है ये प्रवाह की दर है, तो इसका जो आंसर हो जाएगा तीन नंबर हो जाएगा। अगला है बाइट। बाइट का जो संबंध है इसका जो हो जाएगा कंप्यूटर से, तो ये चार हो जाएगा। अगला है रिएक्टर। रिएक्टर का संबंध जो है भूकंप की तीव्रता नापने से, तो इसका दो हो जाएगा। अगला है बार। बार जो है दाब के, तो इसका जो हो जाएगा एक नंबर हो जाएगा। तो इसका जो क्रम हो जाएगा तीन चार दो एक, जो किसमें दिया गया तो बी में दिया गया, इसका आंसर बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, आई सी एम आर का महानिदेशक किसे बनाया गया है? बताना है कि आई सी एम आर है उसके नए महानिदेशक कौन बने हैं। तो इसके महानिदेशक जो बने हैं नए राजीव बहल बने, इसका आंसर बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित का मिलान कीजिए। सूची वन दिया गया, सूची दो दिया गया। यहाँ रोगों का नाम दिया गया सूची वन में, सूची दो में प्रभावित अंग दिया गया। बताना है कि कौन से रोग से कौन सा अंग प्रभावित होता है, मिलान करना है। तो देख लेते हैं इसमें कौन सा मिलान सही दिया गया। पहला है डायरिया। डायरिया का संबंध जो है ये हो जाएगा पाचन तंत्र से, तो ये दो हो जाएगा। अगला है एक्सकैरिएसिस। एस्कैरिएसिस जो है इसका संबंध जो है ये छोटी आंत से है, तो ये तीन हो जाएगा। अगला है क्षय रोग। क्षय रोग का संबंध जो है ये फेफड़े से संबंधित है, ये चार हो जाएगा। अगला है निमोनिया। निमोनिया जो होता है ये श्वास नाक से संबंधित है, तो इसका एक हो जाएगा। तो इसका जो क्रम जो सही आंसर हो जाएगा दो तीन चार एक, जो किसमें दिया गया है तो बी में दिया गया है। इसका आंसर बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, एशियाई कुश्ती चैंपियन के अड़सठ किलो वर्ग में भारत के किस खिलाड़ी ने रजत पदक जीता है? तो ये रजत पदक जो जीते हैं निशा दाहिया जीते हैं। इसका आंसर बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, एक कंप्यूटर सिस्टम में शामिल होते हैं। बताना है कि आपको कि एक कंप्यूटर सिस्टम में इसमें से कौन से शामिल होते हैं। तो देख लेते हैं इसमें कौन से शामिल होते हैं। तो पहला दिया गया हार्डवेयर शामिल होते हैं, अगला दिया है सॉफ्टवेयर, ये भी शामिल होते हैं, अगला दिया गया परिधीय उपकरण, ये भी शामिल होते हैं। तो इसमें उपयुक्त सभी, इसमें सभी जो दिया गया वो शामिल होते हैं। तो इसका आंसर जो हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, एक घोल का पीएच तीन से छः तक बदलता है, उसे H plus ion की सांद्रता क्या होगी? तो उसकी H plus की सांद्रता जो है एक हज़ार गुना कम हो जाएगी। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत में परमाणु ऊर्जा आयोग की स्थापना किस वर्ष किया गया था? बताना है कि भारत में परमाणु ऊर्जा आयोग जो बना था उसकी स्थापना कब किया गया था? तो ये किया गया था उन्नीस सौ अड़तालीस ईस्वी में। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से मुख्यतः किसके लिए सीटेन संख्या गुणता प्रचलन के रूप में प्रयुक्त होती है? ये प्रयुक्त होती है मिट्टी का तेल से। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, नंदा झील आर्द्रभूमि किस राज्य में अवस्थित है? बताना है कि नंदा झील आर्द्रभूमि जो है वो भारत के किस राज्य में अवस्थित है? तो ये स्थित है गोवा में। इसका आंसर बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, पर्यावरण उपकर्ष से अभिप्राय है। बताना है कि पर्यावरण उपकर्ष जो है ये किससे अभिप्राय है? तो इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। पर्यावरण गुणों के पूर्ण रूप से निम्नीकरण से संबंधित है, सही है। अगला है मानवीय क्रियाकलापों से विपरीत परिवर्तन लाना, ये भी सही है। अगला है पारिस्थितिकीय विभिन्नता के परिणाम स्वरूप पारिस्थितिकीय असंतुलन से, ये भी सही है। तो इसका जो तीनों सही है तो उपयुक्त सभी, इसका आंसर डी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, ओजोन छिद्र का निर्माण सर्वाधिक है। बताना है कि ओजोन छिद्र का निर्माण सर्वाधिक कहाँ है? ये सर्वाधिक है अंटार्कटिका के ऊपर। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, इंटरनेट के संदर्भ में यूआरएल का पूर्ण रूप क्या होता है? बताना है कि इंटरनेट यूज करते समय जो यूआरएल होता है उसका पूर्ण रूप फुल फॉर्म क्या होता है? तो फुल फॉर्म इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा, यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर हो जाएगा। इसका जो यूआरएल का फुल नेम क्या होता है? तो यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर, इसका आंसर डी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन विद्युत अचुंबकीय है? बताना है कि इसमें से विद्युत अचुंबकीय कौन सा है? तो ये देख लेते हैं कौन सा है। तो निकेल जो कि नहीं है, कोबाल्ट ये भी नहीं है, क्रोमियम ये भी नहीं है, तो तांबा जो कि है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा, क्योंकि डी तांबा जो है विद्युत अचुंबकीय है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत में परिवहन के क्षेत्र में सहयोग के लिए किस देश के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है? तो ये हस्ताक्षर किया है फ्रांस के साथ। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अधोलिखित में से कौन सा रंग इंद्रधनुष के मध्य में दिखाई देता है? ये दिखाई देता है हरा। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, धारणीय कृषि का अर्थ क्या है? बताना है कि धारणीय कृषि का अर्थ क्या होता है। तो देख लेते हैं इसमें धारणीय कृषि का अर्थ क्या होता है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। भूमि की इस प्रकार प्रयोग की उनकी गुणवत्ता अक्षुण्ण बनी रहे, तो इसका आंसर सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, केंद्रीय मंत्री पुरुषोत्तम रूपाला ने किस शहर में ऊँट उत्पादन प्रसंस्करण उपयोग और प्रशिक्षण विंग की उद्घाटन किए हैं? ये उद्घाटन किए हैं बीकानेर में, राजस्थान के बीकानेर में इसका उद्घाटन हुआ है। तो इसका आंसर जो हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, विश्व आदिवासी दिवस प्रतिवर्ष किस तिथि को मनाया जाता है? बताना है कि विश्व आदिवासी दिवस जो मनाया जाता है हर साल किस तिथि को मनाया जाता है? ये मनाया जाता है 9 अगस्त को। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, एनजीटी का पूर्ण रूप क्या है? बताना है आपको कि एनजीटी का पूर्ण रूप क्या होता है। तो इसका पूर्ण रूप होता है नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, बेसल मापदंड संबंधित है। बताना है कि बेसल मापदंड जो है वो किससे संबंधित है? तो इसका संबंध जो है बैंकिंग क्षेत्र से है। इसका आंसर जो हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, हुरून ग्लोबल रिच लिस्ट 2023 के अनुसार सबसे अमीर व्यक्ति कौन बने हैं? तो हुनूर ग्लोबल रिच लिस्ट 2023 के अनुसार सबसे रिच व्यक्ति जो बने हैं उनका नाम है बर्नार्ड अर्नास्ट। आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, गर्भवती महिला को दैनिक आहार में कितनी मात्रा में आयरन की संतुष्टि की गई है? बताना है आपको कि गर्भवती महिला जो होती हैं उनकी दैनिक आहार में कितनी मात्रा में आयरन की संतुष्टि की गई है? तो ये किया गया है 40 मिलीग्राम। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारतीय चारागाह और चारा अनुसंधान संस्थान स्थित है। बताना है आपको कि भारतीय चारागाह और चारा अनुसंधान भारत में कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है झांसी में। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन से मीठे पानी के झील है? इसमें बताना है कि कौन से झील है जो मीठे पानी के लिए जाना जाता है। तो पहला दिएगा डल झील जो कि मीठा पानी का झील है। अगला है बुलर झील, ये भी मीठे पानी का झील है। अगला है बड़ा पानी जो कि ये भी मीठे पानी का झील है। अगला है लोकटक, ये भी मीठे पानी का झील है। इसमें से बताना है कि कौन सा मीठे पानी का झील है। तो सभी इसमें था, तो इसका जो आंसर हो जाएगा कूट प्रयोग करना है तो उपयुक्त सभी, इसमें सभी जो था मीठे पानी का था, तो इसका आंसर डी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, समुद्रयान मिशन के तहत गहरे समुद्र के संसाधनों की खोज के लिए एक सागरीय पोत का निर्माण किया जा रहा है, जिसका नाम क्या है? तो उसका नाम है मत्स्य। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कटल फिश किस संघ की सदस्य होती हैं? बताना है आपको कि कटल फिश जो है वो किस संघ की सदस्य होती हैं? तो ये सदस्य होती हैं मोलस्का संघ की। इसका आंसर बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किस भारतीय अमेरिकी गणितज्ञ को सांख्यिकी में 2023 का अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार प्रदान किया गया है? ये प्रदान किया गया है श्री राधा कृष्ण राव को। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, विशेष आर्थिक क्षेत्र अधिनियम किस वर्ष लागू हुआ था? तो ये लागू जो हुआ था ये हुआ था 2006 ईस्वी में। इसका आंसर डी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स 2023 में भारत का रैंकिंग क्या है? तो इसमें भारत की रैंकिंग जो है ये है चार। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, स्टील में कितना कार्बन होता है? बताना है आपको कि स्टील में कितने प्रतिशत कार्बन होते हैं। तो ये होते हैं जीरो पॉइंट एक से दो परसेंट। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, तुलसी के पौधे का औषधीय महत्व निम्नलिखित की उपस्थिति के कारण है। तो इसका जो कारण है इसका आंसर जो हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा, फिनॉल और फेनोलाइड। इसका जो आंसर सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, संतोष ट्रॉफी 2022-23 किसने जीता है? बताना है आपको कि संतोष ट्रॉफी जो है 22-23 जो हुआ था उसमें किसने विजेता हुआ है। तो इसका जो विजेता टीम है ये हो जाएगा कर्नाटक। इसका आंसर बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किस केंद्रीय मंत्री ने नई दिल्ली में युवा पोर्टल लॉन्च किया है? बताना है कि युवा पोर्टल जो है किस केंद्रीय मंत्री ने नई दिल्ली में लॉन्च किया है। ये लॉन्च किए हैं डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य का गमोचा गमछा की जीआई टैग दिया गया है? बताना है कि गमोछा जो है वो किस राज्य की है जो कि उसको जीआई टैग दिया गया है। तो ये है असम की। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, ट्रैफिक पुलिस कहते हैं। बताना है आपको कि ट्रैफिक पुलिस किसे कहा जाता है। ये कहा जाता है गोल्जी काय को। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। अगर चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि अगले वीडियो का आपको नोटिफिकेशन प्राप्त हो। आप वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। आगे मैथ्स रीजनिंग का क्वेश्चन है, उसका आंसर हम बता दे रहे हैं, आप लोग बना लीजिएगा। अगला है पंचानवे नंबर, पंचानवे का आंसर डी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है छियानवे नंबर, छियानवे का आंसर जो है ये भी डी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है संतानवे नंबर, संतानवे का आंसर जो हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है अंठानवे नंबर, अंठानवे का आंसर जो है सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है निन्यानवे नंबर, निन्यानवे नंबर क्वेश्चन जो है इसका आंसर डी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है सौ नंबर, सौ का आंसर डी नंबर हो जाएगा। अगर चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। फिर मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।